राम नगरी ये योध्या में 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होनी है इससे तीन दिन पहले राम डला की जिस मूर्ती की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है उसकी पूरी तस्वीर सामने आ चुकी है काले पत्थर से बनी प्रतिमा में श्री राम की बेहद्मन मोहक्षवी नजर आ रही है आभा मंडल कुछ ऐसा जिसे निहारते ही जाने का मन करे राम लला की है मूर्ती करनाटक के मूर्तिकार अरुन योगी राज ने बनाई है इसकी खास बात ये है कि इसे एक ही पत्थर से बनाया गया है यानि की पत्थर में कोई भी दूसरा पत्थर नहीं जोडा गया इस मूर्ती का वजन दो सो किलो ग्राम है मूर्ती की उचाई चार दशमलब दो चार फीट और चौडाई तीन फीट है इस मूर्ती में भगवान श्री राम को पाँच साल के बाल स्वरूप को दर्शाया गया है अब मूर्ती में बने दसावतार आपको बताते हैं सब से पाह, नर्सिंग, वामन, उसके बाद दूसरी तरफ हैं परशुराम, राम, कुरेश्न, बुद्ध और कलकी ये दसावतार हैं जो मूर्ती के दोनों तरफ उकेरे गए हैं करेंसे बाल स्वरूप से अधिसे बाल स्वरूप को देए हैं